दोस्तों, मैं हूँ जिधात और Learned Home Education में आप लोगों का एक बार फेट से बहुत-बहुत स्वागत है अपने फिछले वीडियो में हमने सोसल साइंस के स्लिवस के बारे में जाना आज के अपने इस वीडियो में हम कंप्यूटर के स्लिवस के बारे में जा रेंगे मैं आपको बता दूँ यह जो स्लिवस अभी हम पढ़ रहे हैं यह सेमिस्टर वन का है तो डियलेट के सेमिस्टर वन के हम कंप्यूटर के स्लिवस के बारे में जानेंगे मैं अल्रडी अभी जो है सोसल साइंस के पेज़ पे हूँ आपको सेफ एक बार नेक्स्ट क्लिक करना है आप कंप्यूटर के पेज पर पहुच जाएंगे आप डारेक्टली यहां से कंप्यूटर का जो पीडियफ है वो डाउनलोड कर सकते हैं डाउनलोड पीडियफ पर क्लिक करके लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप वहां से सिंपली मेरी वेबसाइट पर चले जाएंगे वहां से सैमिस्टर वन के पेज पर जाकर आप जो 6 सबजेक्ट है हमारा कंप्यूटर लास्ट सबजेक्ट है उसकी पेज पर जाकर इसकी पीडिया को डाउन तो जो computer की history है और उसका development है वो हम पढ़ेंगे, उसमें history और development में सबसे पहले हम chronology पढ़ेंगे, फिर उसके बाद generations पढ़ेंगे, उसके बाद हमारा introduction में आता है definition of a computer system, फिर types of a computer system, on the basis of data representation, analog, digital, या फिर hybrid, on the basis of size and speed, micro computer, mini computers, mainframe computers and super computers, तो इनके हिसाब से हम इनका classification भी करेंगे, उसके बाद पढ़ेंगे हम uses and applications area of computers, ये भी सारा हमारा introduction के अंदर ही आएगा, फिर advantage and limitations of computer, उसके बाद हम पढ़ेंगे components of a computer system, computer system के जो components हैं उनके बारे में हम जानेंगे, हमने उसको hardware और software दो चीज़ों में divide कर रखा है, तो hardware section में ह जैसे की keyboard, mouse, track wall, stellus, light pen, ये जितनी भी input devices हैं हम use करते हैं, ये सारे के सारे hardware के अंदर ही आएगे, फिर हम processing devices, जैसे की हमारा CPU, microprocessors, इनके बारे में जानेंगे, उनका overview, basic concept, registers, buses, processing speed, gigahertz में जो होती है, normally, उसके बारे में हम जानेंगे, CPU के बाद फिर हम memory की study करेंगे, ये ये नहीं भी सारी हमारी कैया है, processing devices हैं, जो कि हमारी computer के components हैं, टिक है, memory के overview करेंगे, basic concepts, capacity, ठीक है, terminology काौन काौन से होती है, memory की width क्या होता है, whites क्योंते है, kv's क्योंते है, mb's क्योंते है, gv's क्योंते है, tv's क्योंते है, ये सारे चीज़े हम, इनकी terminology भी पढ़ेंगे, उस सते होती हैं थाइप स ओप मेमोरी पढ़ेंगे हम प्रैमपरी में मुरी और सिकेंट्री ममोरी है ऑढ़ל सब्सक्राइब दीविडि निमें स का premièreना हम पढ़ेंगि फिर इंपोगर के वाद हमBERंगे अउट्पुट इवायसे के बारे में जैसे इस प्रिंटर्स ओधे Legium उनको हम पढ़ेंगे फिर यहां तक हमारा hardware जो हो complete हो जाएगा फिर हम software की study करेंगे software में हमारे system software और application software दो तरह के software होते हैं दोनों के बारे में हम जानेंगे उसके बाद फिर हम आ जाएंगे working of a computer system computer system की working पे तो उसमें सबसे पहले क्या पढ़ेंगे हम IPO input processing and output cycle ठीक है उसके बाद हम पढ़ेंगे overview of instructing, programming and computer machine तो computer machine की programming and instructing के बारे में हम brief में पढ़ेंगे उसके बाद फिर हम working on a computer computer पे काम कैसे करते हैं इसके बारे में हम study करेंगे तो सबसे पहला जो topic रहेगा इसमें हमारा रहेगा working with system software operating systems तो सबसे पहले हम operating systems का introduction लेंगे introduction के बाद उसके function फिर uses of benefit, types of operating system, single user operating system, multi user, multitasking, multiprocessing, real time, हम जिजने भी operating system के types होते हैं उनके बारे में जानेंगे फिर introduction of different type of operating system जैसे की windows है, macintos है, linux है, one two है, जिजने भी operating systems different different आजकल हम use करते हैं उनके बारे में हम इनका introduction लेंगे basic introduction उसके बाद हम using of Microsoft Windows, normally most probably, जालता लोग Microsoft Windows का use करते हैं, जालता organizations में Microsoft Windows का use होता है, तो इसलिए हम उसके बारे में detail में जानेंगे, Microsoft Windows में सबसे पहले हम welcome screen के बारे में बढ़ेंगे, welcome screen क्या होता है, फिर उसके बाद desktop screen आईगी, desktop screen में क्या क्या होते है, concept of a desktop, components of a windows, xpeed, desktop पे icon रहेंगे, taskbar, clock, calendars, इन सारी चीज़ों के बारे में हम पढ इन सारी चीज़ों के बारे में हम जानेंगे, फिर हम बात करेंगे, file and folder management की, windows में ही, file and folder management में हम क्या करेंगे, introduction to my computer, my computer का हम सबसे पहले introduction करेंगे, उसके बाद working with windows explorer, windows explorer के साथ कैसे काम करते हैं, वो हम जानेंगे, parts of a window, control button, scrolling etc, इन सब के बारे में जानेंगे, उसके बाद हम working with files and folders, file and folders के साथ कैसे काम करते हैं, कैसे file folders create करते हैं, कैसे delete करते हैं, कैसे rename करते हैं, कैसे copy करते हैं, कैसे move करते हैं, कैसे nesting करते हैं, यह सारी चीज़ों के बारे में हम file folders के बारे में जानेंगे, फिर उसके बाद हम system management सिखेंगे, system management के बाद हम turning on and off computer machine, कैसे हम computer को on कर करें ये जानेंगे इसी के अंदर आएगा हमारा control panel, control panel को कैसे हम operate करते हैं, कैसे हम अपनी devices जो हमारी control panel में होती है, printer, fax, mouse, keyboard, इनका सारा management कैसे होता है, हमारा control panel के थुरू, कैसे program का installing और uninstalling होती है, ये सारी control panel के थुरू, फिर recycle win के बारे में हम पढ़ेंगे recycle win का क्या use है, कैसे recycle win का use करते हैं, उसके बाद हम next year हमारा topic रहेगा, वो रहेगा working with application software, ठीक है, तो हम इसमें hand on करेंगे, practice करेंगे, journal applications पे जैसे हमारा calculator हो गया, notepad हो गया, MS paint हो गया, games हो गए, तो इन सारी शीज़ों पे हम hands on करेंगे, इनको चलाना सीखेंगे, उसके बाद installing of a new software, ठी सबसे बहले हम उसका introduction of basic concept सीखेंगे, फिर uses and applications सीखेंगे, using some multimedia application like windows media player, microsoft, encarta, इन सारे जो हमारे multimedia applications हैं, इनका use करना सीखेंगे, फिर uploading, innovating, teaching methods in different browsers, तो अब हम फिर उसके बाद कैसे हम different browsers के थूप लोडिंग, innovative methods use कर सकते हैं, teaching के लिए, वो हम सीखेंगे, फिर बात करते हैं हम internet की, इसके बाद हम internet के बारे में जानेंगे, internet में सबसे पहले हम introduction of networking करेंगे, introduction of networking में हम introduction of basic concept, uses and applications, types of network, performing setup, gather to or more system in a network, तो सबसे पहले हम networking के बारे में जानेंगे, उसके बाद next हमारा concept जो रहेगा introduction to internet, internet का हम introduction पढ़ेंगे, उसमें introduction and basic concept of internet पढ़ेंग यह मं फिर उसके बाद components of internet, internet की components का उनकाउन से होती है, web browser, server, website, web pages, hyperlink सी, क्या होती है, इनके बारे में हम जानेंगे, services of internet, internet सी services क्या होती है, इसे www, क्या है, worldwide web, email, ftps, chatting, etc, ये सारी services के बारे में हम जानेंगे, performing setup for internet, इना computer system, computer system में कैसे internet जो है, हम उसका setup करेंगे, उसके बा काम कैसे करते हैं वो सीखेंगे, using of Microsoft Internet Explorer, सबसे पहले हम Microsoft Internet Explorer पर काम करना सीखेंगे, using of basic online services, basic online services जैसे search engines है, Google, Google, Wing, Yahoo, इनको use करना सीखेंगे, email, Gmail, Yahoo, mail, etc, हम इनको कैसे use करते हैं, वो सीखेंगे, फिर chatting करना, MSN, Yahoo, Messenger, इन सारे चीज़ों का use करके हम कैसे chatting कर सकते हैं, Internet के थूरू कैसे हम calling कर सकते हैं, Skype के थूरू, वो हम सीखेंगे, social networking sites जैसे Twitter, Facebook, Google, MSN, इन सारे चीज़ों का use हम कैसे कर हम सीखेंगे, ठीक है, उसके बाद हम accessing educational related online links, websites, app pages, Twitter, LinkedIn, etc, इन सारे चीज़ों के बारे में हम सीखेंगे, तो इनके जो हमारे educational links हैं, उन पे हम क्या क्या है, MHRD, NCRT, और SCRT की states की जो sites हैं, उन पर visit करेंगे, DIET की site पर visit करेंगे, UP basic education की site पर visit करेंगे, तो इन सारे चीज़ रहेगा, downloading and uploading content to the internet, internet पे कैसे हम कोई चीज़ download करते हैं, internet से, और हम इसके अंतर कारते हैं, उसके अंतर करते हैं, पढ़ेंगे PDF, वीडियो को, कैसे हम downloading करते हैं, तो software को कैसे हम download करते हैं, ठीक है, फिर उसके बदाटा सेक्योरटी जिस के बारे में पढ़ेंगे, डाटा सेक पढ़ना भी बहुत important होता है क्योंकि हमें ये पता होना चाहिए, otherwise हम हैं का भी सिखार हो सकते हैं, तो introduction of revealing threats, frauds in the online world, सबसे पहला topic रहेगा हमारा, second topic रहेगा, step to ensure security for personal and data, third topic रहेगा, securing data through antivirus, downloading a free copy, installing and updating it, next topic रहेगा, some useful web tools जैसे की MS front page, और दूसरा रहेगा, हमारा MS Outlook, ठीक है, तो यह जो हमारे useful web tools हैं, इनका हम use करना सीखेंगे, हिंदी का use करना सीखेंगे हम computing में, जैसे reading text in Hindi, using google translator, इसका use करके हम text को हिंदी में read कर सकते हैं, writing text in Hindi, using microsoft language, indic input tool, पहले हम हिंदी में typing करते थे, अब हमें उसकी जरूत नहीं होती, हिंदी input tool का use करके हम normally simple keyword के थूरू भी Hindi की typing कर सकते हैं, next topic रहेगा, वो हमारा रहेगा, using software application for documentation and professional use, need of IT tools and their priority over manual work, ठीक है, next रहेगा packages जैसे introduction and basic concept, types of packages, world processors, work sheet packages, presentation packages, database packages, etc. introduction of different offices packages in market, microsoft office 2007, oracles, open office, org, etc. इन सारी चीज़ों के बारे में हम जानेंगे, उसके बाद हम working with the office package, microsoft office के साथ में काम करना सीखेंगे, microsoft office package में जितनी भी हमारे software जैसे, ms world है, ms excel है, ms powerpoint है, ms access है, इनके बारे में हम basic knowledge लेंगे, इनके बारे में हम सीखेंगे, कैसे हम इनक cyber laws, यह क्या-क्या है, इनके बारे में हम जानेंगे, इसके अंतरगत हम कुछ topics पढ़ेंगे, जो कि है हमारे experimental और seasonal work जो रहेगा, cyber safety और IT cyber laws के बारे में हम जानेंगे, उसके बाद हमारे experimental और seasonal work रहेगा, उसमें हम preparation करेंगे, in TLM का, जो ms paint के थुरू, ठीक है, create a worksheet in ms excel using data form class records, for example, name and height of the students, and marks obtained by them, using this worksheet, to create the different types of chart, like line chart, bar chart, pie chart, column chart, इन सारी चीज़ों को हम कैसे create करेंगे, यह हम ms excel के थुरू, हम इनका, जो seasonal work है, experiment work है, वो create कर सकते है, practice of theoretical aspects in the computer, lab of institution, create a teaching video of your choice and upload on internet, create a blog on academic issue, translate any text into different languages, Hindi, English using Google, prepare a collection of reference material on any topic allowed by the teachers using different search engines like Google and websites of IGNU, NCRT, UNESCO, ETC, make a powerpoint presentation, to create awareness about any one of the prevailing social issues in our society, each student will write a critical review on cyber safety and cyber laws, practice of the theoretical aspects in the computer lab of the institution, ठीक है, तो यह तो था हमारा computer का slavus, जो यहां complete हो जाता है, तो semester 1 का हमारा slavus यह ही complete हो जाता है, कुछ हमारे common subjects हैं, जैसे ही कि हमारा art हो गया, music हो गया, इन सारे चीज़ों का slavus आप हमारे common sector में जाके देख सकते हैं, Thank you so much for watching, बने रही है हमारे साथ semester 2 के slavus के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, Thank you so much.